भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।
नमस्कार, Prime TV में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। आप देख रहे हैं चार बजे की चार बड़ी खबरें। शुरुआत करते हैं पहली खबर से। भारत में पिछले 24 घंटे में कोरोना वायरस के 2.51 लाख केस सामने आए हैं। अच्छी बात यह रही कि देश में पिछले 24 घंटे में तीन लाख सैंतालीस हजार चार सौ तिरालीस लोग ठीक हुए हैं। भारत में कोरोना की स्थिति की गुरुवार से तुलना की जाए तो केसों में करीब पैंतीस हजार की कमी देखी गई है। हालांकि गुरुवार की तुलना में कोरोना के ज्यादा लोगों की मौत दर्ज की गई है। गुरुवार को कोरोना से पाँच सौ तिहत्तर लोगों की जान गई थी, वहीं शुक्रवार को छह सौ सत्ताईस लोगों की मौत हुई है। भारत में एक्टिव केस 22 लाख से घटकर इक्कीस लाख पांच हजार छह सौ ग्यारह हो गए हैं। वहीं ये कुल केस पांच दशमलव एक आठ प्रतिशत हैं और डेली पॉजिटिविटी रेट पंद्रह दशमलव आठ आठ प्रतिशत है। भारत में अब तक तिरानवे दशमलव छह शून्य प्रतिशत की दर से तीन करोड़ अस्सी लाख चौबीस हजार सात सौ इकहत्तर लोग ठीक हो चुके हैं। भारत में अब तक कोरोना वैक्सीन की एक करोड़ चौसठ लाख चौवालीस हजार तिरालीस हजार दो सौ सोलह डोज लग चुकी है। वहीं बात करें यूपी की तो यूपी में कोरोना ने रफ्तार पकड़ ली है। प्रदेश भर में कोरोना के 8,901 नए मामले सामने आए हैं। वहीं बीते 24 घंटे में 20 मरीजों की मौत दर्ज की गई है। लखनऊ में एक हजार चार सौ इक्यानवे केस सामने आए हैं। गौतम बुद्ध नगर में 506 नए मरीज मिले हैं। तो कोरोना के मामले अगर बात करें पूरे देश की तो जिस तेजी से बढ़ने लगे थे अब उसमें थोड़ी कमी आई है, थोड़ी सी लगाम लगती हुई नजर आ रही कोरोना के मामलों में। और कोरोना के एक्टिव केसों में भी कमी दर्ज की गई, यानी कि रिकवरी तेजी से होती हुई एक बार फिर नजर आ रही है। कोरोना के बढ़ते मामले लगातार कम हो रहे हैं और मामलों की रफ्तार धीमी होती जा रही, जो कि एक राहत भरी खबर है। भारत में पिछले 24 घंटे में कोरोना वायरस के दो दशमलव पांच एक लाख केस सामने आए हैं और अच्छी बात यह है कि देश में पिछले 24 घंटे में तीन लाख सैंतालीस हजार चार सौ तिरालीस लोग ठीक भी हुए हैं, यानी कि तीन लाख से ज्यादा लोग ठीक हुए हैं। रिकवरी रेट लगातार बढ़ता हुआ नजर आ रहा है, जो कि एक राहत भरी खबर है। भारत में कोरोना की स्थिति सुधर रही है। अगर गुरुवार से तुलना करी जाए तो केसों में करीब पैंतीस हजार की कमी देखी गई है। हालांकि गुरुवार की तुलना में कोरोना से ज्यादा लोगों की मौत हुई है, यानी कि कोरोना के केसेस तो कम सामने आए हैं, लेकिन जो मौतों के आंकड़े हैं गुरुवार के हिसाब से उसमें कुछ बढ़ोतरी देखने को मिली है, जहां गुरुवार को पांच लोगों ने जान गंवाई थी और शुक्रवार को 627 लोगों की मौत दर्ज की गई है। लगातार जागरूकता अभियान भी चल रहा है, लोगों को जागरूक किया जा रहा है। तीसरी लहर बताई जा रही है ये कोरोना की, क्योंकि तेजी से मामले सामने आ रहे हैं कोरोना के, और इसी को देखते हुए एक बार फिर जागरूकता लाई जा रही है। अगर बात करें सरकारों की तो सरकारें भी अपने स्तर पर काम कर रही है, लोगों को जागरूक कर रही है, सख्ती देखने को मिल रही है। नाइट कर्फ्यू की बात करें तो वो भी कई राज्यों में देखने को मिल रहा है, तो वहीं कई राज्यों में वीकेंड कर्फ्यू, वीकेंड लॉकडाउन भी देखने को मिल रहा है। तो लगातार अपने अपने स्तर पर सभी राज्यों की सरकारें काम कर रही हैं और कोरोना को नियंत्रण में लाने की कोशिश की जा रही है। तीसरी लहर बताया जा रहा है, हालाँकि ये इतनी भयावह नहीं है जितनी दूसरी लहर थी। इसमें जो सिम्टम्स हैं वो काफी कमजोर हैं। अगर बात करी जाए इसके लक्षण की तो एसिम्टोमेटिक है, ज्यादातर लोग इससे संक्रमित भी हो जाते हैं, उनको पता नहीं चलता है, क्योंकि इस बार का जो कोरोना है उसके लक्षण बहुत ही सामान्य है, आम सर्दी खांसी जुकाम जैसे हैं, हल्के बुखार जैसे हैं। इस वजह से ज्यादातर लोगों में इसका पता भी नहीं चलता है, इसलिए जागरूकता की ज्यादा जरूरत है, क्योंकि अनजाने में भी इंसान इसको दूसरों तक पहुंचा सकता है, तो दूसरों तक ये ना फैले। और जो भी लोग किसी अन्य बीमारी से ग्रसित हैं या फिर जिनका वैक्सीनेशन नहीं हुआ है उनके लिए खतरनाक साबित हो सकता है। तो इस वजह से जागरूकता काफी जरूरी है और इसी जागरूकता के लिए लोगों को जागरूक किया जा रहा है। सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करने की अपील की जा रही है, मास्क और सैनिटाइजर का उपयोग करने की अपील की जा रही है लगातार, और लोगों से दूरी बनाए रखने की भी अपील की जा रही है। हालाँकि देश ने एक बड़ा वैक्सीनेशन का आंकड़ा पार कर लिया है, जो कि एक राहत भरी खबर है, जिसकी वजह से भी कोरोना के मामले सामने आने के बावजूद भी इसके कोई ज्यादा गंभीर लक्षण देखने को नहीं मिले हैं, इसके गंभीर परिणाम देखने को नहीं मिल रहे हैं। ये एक राहत भरी बात है। भारत में एक्टिव केस 22 लाख से घटकर, जो कि 22 लाख पहुँच गए थे देश में एक्टिव केस, वो अब इक्कीस लाख पांच हजार छह सौ ग्यारह हो गए हैं और ये कुल केस पांच दशमलव एक आठ प्रतिशत है। डेली पॉजिटिविटी रेट भी कम होता नजर आ रहा है। अब डेली पॉजिटिविटी रेट पंद्रह दशमलव आठ आठ प्रतिशत दर्ज किया गया है। भारत में अब तक तिरानवे दशमलव छह शून्य प्रतिशत की दर से तीन करोड़ अस्सी लाख सत्ताईस, चौबीस हजार सात सौ इकहत्तर लोग ठीक हुए हैं। एक बड़ा आंकड़ा है ये, तीन लाख से ज्यादा लोग ठीक हुए हैं, रिकवरी लगातार बढ़ रही है। और भारत में अब तक कोरोना वैक्सीनेशन की एक करोड़ चौसठ लाख चौवालीस हजार तिहत्तर हजार दो सौ सोलह डोज लगाई जा चुकी है। एक करोड़ नहीं, सिर्फ डेढ़ करोड़ के आंकड़े को भी पार कर लिया है भारत ने। तेजी से वैक्सीनेशन हो रहा है और तीन जनवरी से बच्चों का वैक्सीनेशन भी शुरू हो गया है। दस जनवरी से बात करें बूस्टर डोज भी देनी शुरू हो गई है, जो कि साठ वर्ष से अधिक उम्र के लोगों को दी जा रही है। साथ ही कोरोना वॉरियर्स को दी जा रही है, जिन लोगों ने वैक्सीनेशन होने के नौ महीने पूरे कर लिए, यानी कि जिनका नौ महीने पहले वैक्सीनेशन पूरा हो गया था, उन्हें बूस्टर डोज लग रही है। और अब इस खबर पे हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए हमारे सहयोगी अभिषेक जुड़ चुके हैं। अभिषेक, जिस तरह से कोरोना के मामले सामने आ रहे हैं और अब इनमें कुछ कमी देखने को मिल रही है, क्या कहेंगे इस पे, कितने मामले आज सामने आए?
जी शिखा, आपको बता दें कि देश इस वक्त भी कोरोना की चपेट में है और मामले ज़रूर कम हुए हैं, लेकिन फिर भी आज देश में दो लाख इक्यावन हजार से अधिक मामले सामने आए हैं। वहीं ठीक होकर घर लौटने वाले मरीजों की अगर हम बात करें, जो स्वस्थ होकर घर लौट गए हैं, तो उनकी संख्या तीन लाख चालीस हजार है।
जी, अब बात करी जाए वैक्सीनेशन की तो हमने डेढ़ करोड़ से ज्यादा यानी कि एक करोड़ चौसठ लाख चौवालीस हजार से ज्यादा के मामले जो वैक्सीनेशन के उसको पार कर लिया है। तेजी से वैक्सीनेशन हो रहा है, क्या कहेंगे इस पे?
जी शिखा जी, देखिए कल स्वास्थ्य मंत्रालय ने अपने बयान में ये बताया कि जो वैक्सीन की पहली डोज है वो तकरीबन पंचानवे फीसदी लोगों को लगाई जा चुकी है। वहीं अगर हम दूसरी डोज की बात करें तो वो चौहत्तर फीसदी लोगों को लगाई जा चुकी है। इसी के साथ जो प्रिकॉशनरी डोज यानी कि जो थर्ड डोज है उसका भी इस्तेमाल शुरू हो गया है। कई सारे कई सारे स्वास्थ्य कर्मचारियों को और जो फ्रंटलाइन वर्कर्स हैं उनको जो है वो तीसरी डोज भी लगाई जाने शुरू कर दी गई है।
जी, अगर बात करें उत्तर प्रदेश की तो उत्तर प्रदेश में मामले बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं कोरोना के, क्या कहेंगे अभिषेक, कितने मामले जो सामने आ रहे हैं इसके पीछे क्या लापरवाही देखने को मिल रही है?
जी शिखा जी, देखिए चुनाव का माहौल है पर मामलों में जो बढ़त है वो मामूली है। जो पिछले कुछ दिनों के मुकाबले अगर हम देखें तो जो केसेस हैं वो बहुत अधिक नहीं बढ़े हैं, पर एक स्तर पे अभी भी वो लगातार बने हुए हैं। आज प्रदेश में 8,900 से अधिक मामले सामने आए हैं। वहीं अगर हम प्रदेश की राजधानी लखनऊ की बात करें तो यहाँ पे 1500 से अधिक मामले सामने आए हैं। वहीं प्रदेश के दूसरे बड़े शहर गौतम बुद्ध नगर की अगर हम बात करें तो 506 मामले आज सामने आए हैं वहां से।
जी बिल्कुल। जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ सहयोगी अभिषेक जुड़े थे। तो लगातार कोरोना के मामले देखने को तो मिल रहे हैं। अगर बात करें देश की तो देश में ये मामले कम होते नजर आ रहे हैं, रिकवरी बढ़ रही है, एक्टिव केसों की संख्या घटती हुई नजर आ रही है। रुक करते अगली खबर की तरफ। उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के लिए बीजेपी ने उम्मीदवारों की एक और लिस्ट जारी कर दी है। इस लिस्ट में इक्यानवे उम्मीदवारों के नाम घोषित किए गए हैं। बीजेपी ने पांचवें चरण के उम्मीदवारों के नाम की घोषणा की है। पहले 206 उम्मीदवारों के नाम की घोषणा हो चुकी है। बीजेपी की इस लिस्ट में कई नाम शामिल हैं। इन नामों में देवरिया से पूर्व पत्रकार और सीएम के सूचना सलाहकार शलभ मणि त्रिपाठी को टिकट दिया गया है। सिकंदरपुर से संजय यादव को भाजपा प्रत्याशी बनाया गया है। यूपी सरकार के मंत्री सुरेश पासी को जगदीशपुर सुरक्षित सीट से और वहीं कुंडा से बीजेपी ने सिंधुजा मिश्रा को प्रत्याशी घोषित किया है। पूरी लिस्ट सामने आ चुकी है और कई बड़े ऐसे चेहरे जिनको लोग जानते हैं उनका नाम सामने आ चुका है। बात करें मंत्री राजेंद्र प्रताप सिंह मोती की तो उन्हें पट्टी विधानसभा से प्रत्याशी घोषित किया गया है। मंत्री सिद्धार्थनाथ सिंह को इलाहाबाद पश्चिम से, मंत्री नंद गोपाल नंदी को इलाहाबाद दक्षिण से और पूर्व मंत्री अनुपमा जायसवाल को बहराइच से टिकट दिया गया है।
इस खबर पर हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता विभांशु जुड़ चुके हैं लखनऊ से। विभांशु, जो ये बीजेपी की लिस्ट सामने आई है, इसमें कई बड़े चेहरे सामने आए हैं, वो चाहे सीएम के सूचना सलाहकार हो या फिर नंदगोपाल नंदी, क्या कहेंगे इस लिस्ट को देखने के बाद?
जी शिखा, आपको बता दें कि भाजपा की तरफ से चौथी सूची आई है। अब तक 206 लोगों को, प्रत्याशियों को 403 विधानसभाओं में छह, 206 प्रत्याशियों के नाम की घोषणा कर दी गई है। वहीं जो आज की लिस्ट है उसमें इक्यानवे प्रत्याशियों के नाम आए हैं। अगर खास करें तो जो पूर्वांचल का एरिया है उसमें प्रत्याशियों को टिकट देने का काम किया गया। वहीं अगर बात करें तो जो मुख्यमंत्री के सलाहकार हैं, मीडिया सलाहकार हैं, साथ ही साथ प्रदेश के प्रवक्ता हैं शलभ मणि त्रिपाठी, उनको देवरिया से उतारा गया है। अगर बात करें देवरिया की तो देवरिया अगर भारतीय जनता पार्टी की पहली सीट अगर निकली थी तो वो देवरिया से ही निकली थी। वहां पुराने जन्मेजय सिंह हुआ करते थे, तो भाजपा का ये गढ़ है। वहीं अगर बात करें इटवा चले तो इटवा से शिक्षा मंत्री सतीश चंद्र द्विवेदी को टिकट दिया गया है। अगर बात करें कुशीनगर में तो कुशीनगर में जो तत्कालीन विधायक थे उनके टिकट काट कर वहां से जो कार्य समिति है, जो राष्ट्रीय कार्य समिति है, उसके सदस्य पीएन पाठक को टिकट दिया गया है। और वहीं अगर बात करें तो बहराइच से जो पूर्व शिक्षा मंत्री है उनको भी टिकट दिया गया है। जी शिखा।
विभांशु, जिस तरह से ये उम्मीदवारों की लिस्ट सामने आई है, इसमें काफी वक्त भी लगा है और एक रिपोर्ट कार्ड तैयार किया गया था इस लिस्ट को जारी करने से पहले। सब कुछ देखने परखने के बाद बीजेपी ने इस लिस्ट का ऐलान किया है, तो जायज सी बात है कि इसमें कई ऐसे चेहरे होंगे जिनके पास अच्छा अनुभव है, अच्छी राजनीति करी, अच्छा काम किया अपने विधानसभा में, लेकिन नए चेहरों को कितनी जगह मिली है?
जी अगर बात करें तो कुशीनगर में भी नए चेहरे को मौका मिला है, अब तक वो कोई चुनाव नहीं लड़े हैं। और वहीं बात करें तो जो तजुर्बा की बात हो रही है तो उस तजुर्बा की बात में अगर पथरदेवा विधानसभा चले तो वहां से उत्तर प्रदेश के कृषि मंत्री सूर्य प्रताप शाही को फिर मौका दिया गया है।
जी
वहीं उनके जो प्रतिद्वंदी जो उनके के खिलाफ कई बार चुनाव लड़ चुके हैं, रमाशंकर तिवारी ने सपा के द्वारा उतारा गया है। तो ये जो सीट है यहाँ पे मुकाबला काफी कड़ा होगा और आने वाला 10 मार्च को रिजल्ट आएगा तो पता चलेगा कि किसकी जीत हुई। अगर वही बात करें तो इस बार इक्यानवे की सूची में लगभग 20 लोगों की चर्चाएं नाम नाम चल रही है कि 20 सीटिंग विधायक के टिकट काट दिया गया है। बीजेपी की तरफ से बताया गया है नॉन परफॉर्मिंग विधायकों का बस टिकट काटा गया है।
जी
वहीं अगर बात करें तो ऐसे इक्यानवे नाम का घोषणा के बाद अब बीजेपी की अगली सूची आ, आ सकती है। वहीं गोरखपुर को की सीटों पे अभी टिकटों का बंटवारा नहीं हुआ है।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए।
जी।
इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता विभांशु मणि त्रिपाठी जुड़े थे।
तो जहाँ उम्मीदवारों की लिस्ट का लगातार ऐलान हो रहा है तो वही बसपा ने भी चौथे चरण की तिरपन सीटों पर उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया है। इन लिस्ट में लखनऊ समेत हरदोई, उन्नाव, सीतापुर, फतेहपुर, बांदा, रायबरेली, लखीमपुर खीरी और पीलीभीत की सीटों पर प्रत्याशियों का ऐलान किया गया है। इससे पहले बसपा ने गुरुवार को तीसरे चरण की छह सीटों के लिए उम्मीदवार घोषित किए थे। बीएसपी ने लखनऊ की सभी सीटों पर उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया। लखनऊ की मलिहाबाद से जगदीश रावत, बख्शी का तालाब से सलाउद्दीन सिद्दीकी, सरोजनी नगर से मोहम्मद जलीस खां, लखनऊ पश्चिम से कायम रजा खान, लखनऊ उत्तरी से मोहम्मद सरवर मलिक जैसे कई बड़े चेहरों को उतारा है। वहीं लखनऊ पूर्वी से आशीष कुमार सिंह, लखनऊ मध्य से आशीष चंद्रा, लखनऊ कैंट से अनिल पांडे, मोहनलालगंज से देवेंद्र कुमार को भी टिकट दिया गया है। तो कई ऐसे चेहरे हैं जिनकी पकड़ उनकी विधानसभा में अच्छी है, उन्हें मौका दिया गया है। और कई ऐसे चेहरे हैं जिन्हों जिनको पहली बार मौका मिल रहा है और उन्होंने अपनी पार्टी को इस बात का आश्वासन दिया है कि वो जीत जरूर हासिल करेंगे। तो लखनऊ की तो ज्यादातर सीटों पर बीएसपी ने अपने उम्मीदवारों का नाम घोषित कर दिया है। इस खबर पर हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता विभांशु जुड़े हुए हैं। विभांशु, जिस तरह से बीएसपी ने अपनी ये लिस्ट जारी की है और खासतौर से लखनऊ के सभी प्रत्याशियों के नाम सामने आ गए लखनऊ से, क्या कहेंगे?
जी शिखा, अगर बात करें तो बसपा की तरफ से भी तिरपन नामों की लिस्ट जारी की गई है। अगर बात करें तो नौ जिलों के तिरपन प्रत्याशियों को मैदान में उतारा गया है। वहीं अगर बात करें तो लखनऊ की लगभग सभी सीटों पे उम्मीदवारों को उतार गया। लखनऊ की पश्चिम सीट से कायम रजा, उत्तरी से मोहम्मद सरवर मलिक, और वहीं अगर पूर्वी में आए तो आशीष कुमार सिन्हा समेत तिरपन प्रत्याशियों को उतारा गया है।
जी
वहीं अगर बात करें तो पीलीभीत, लखीमपुर, सीतापुर, हरदोई, उन्नाव, लखनऊ, रायबरेली, बांदा, फतेहपुर जिले की तिरपन सीटों का पे उम्मीदवार को उतारने का काम किया गया है बसपा की तरफ से। जी शिखा।
जी, अगर सीटों की बात करें तो कायम रजा खान को भी लखनऊ पश्चिम से टिकट मिला है, इनका कैसा दबदबा देखने को मिलता है इनकी विधानसभा में?
जी अगर बात करें कायम रजा की तो कायम रजा बीकेटी से भी प्रत्याशी रह चुके हैं और वो काफी वहां रनरअप भी रह चुके हैं। तो कायम रजा को फिर से उतारा गया, फिर मौका दिया गया बसपा की तरफ से। अब आने वाले 10 मार्च को पता चलेगा कि कायम रजा जीतते हैं या उनके साथ क्या होता है। जी।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता विभांशु मणि त्रिपाठी जुड़े थे। अब खबर औरैया से है, जहां विधानसभा चुनाव से पहले ग्रामीणों ने विरोध प्रदर्शन किया। इस दौरान भाजपा सरकार के खिलाफ किसानों ने नारे लगाते हुए किसानों ने कहा कि नाला नहीं तो वोट नहीं, और साथ ही काले झंडे लगाकर चुनाव का बहिष्कार भी किया। आगे किसानों ने कहा कि चुनाव के समय जनप्रतिनिधि वादे तो बहुत करते हैं, लेकिन चुनाव जीतने के बाद गांव की तरफ देखते तक नहीं है।
विरोध प्रदर्शन नाला जल भराव की वजह से।
कहाँ पर जल भराव है?
पसया गांव
तो आपने अभी तक शिकायत की कहीं पर?
खूब शिकायत करी गई।
किससे कहा आपने?
हर अधिकारी से सूचना है, कोई सुनवाई नहीं है और ना कोई कार्य है।
लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। नाला न बनने से क्या दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है?
नाला निपटने से हमारे यहाँ सब समस्या सुलझ जाएगी।
हम एकत्रित इसलिए हुए हैं कि मेरे ग्राम पथैया में कोई सरकार आई आज दिन तक ना विधायक जी ने ना एसडीएम ने और किसी ने मेरी नाला की कोई सुनवाई आज दिन तक नहीं की है।
आप लोगों ने कहीं शिकायत की?
शिकायत की एसडीएम साहब से की है, डीएम साहब से की है, विधायक जी से कही, जो राज्य मंत्री रही अभी तक उनको भी अवगत कराया, लिखे पत्र रखे, पेपर में निकली, सब जगह आज दिन तक किसी प्रकार की कोई सुनवाई नहीं हुई है साहब।
कौन राज्य मंत्री से कही आपने?
श्री लाखन सिंह राजपूत जी से।
आपके क्षेत्रीय विधायक हैं?
हाँ, क्षेत्रीय विधायक हैं।
तो Auriya से ये खबर सामने आ रही है जहाँ पे चुनाव का बहिष्कार किया गया है। लोगों ने विकास ना होने के चलते काफी प्रदर्शन किया, काले झंडे दिखाए और तस्वीरें भी देख सकते हैं आप, काले झंडे के साथ लोग बहिष्कार करते नजर आए हैं। सीधा चुनाव का बहिष्कार किया है और विधानसभा चुनाव से पहले ग्रामीणों ने ये विरोध प्रदर्शन दर्ज कराया। इस दौरान भाजपा सरकार के खिलाफ भी किसानों ने नारे लगाए और नारे लगाते हुए किसानों ने कहा कि नाला नहीं तो वोट नहीं। काले झंडे लगाकर दिखाकर चुनाव बहिष्कार किया है और आगे किसानों ने कहा कि चुनाव के समय जनप्रतिनिधि वादे बहुत करते हैं, लेकिन चुनाव जीतने के बाद गायब हो जाते हैं, गांव की तरफ रुख नहीं करते हैं। और कई जगह से ऐसी तस्वीरें सामने आती हैं और विरोध देखने को मिल रहा है। चुनावी वक्त है और ऐसे में सरगर्मियां तेज है चुनाव की। और कुछ तस्वीरें ऐसी भी आ रही जहां पे चुनाव को लेकर बहिष्कार किया जा रहा है। कहा जाता है कि जनप्रतिनिधि वोट तो मांगने आ जाते हैं, लेकिन चुनाव जीतने के बाद गायब हो जाते हैं। काफी आक्रोश देखने को मिल रहा है ग्रामीणों में। काले झंडे लगाकर अपना विरोध दर्ज कराते हुए नजर आ रहे हैं, नारेबाजी करते हुए नजर आ रहे हैं। बच्चे, बड़े, बूढ़े, महिलाएं सभी इस विरोध में नजर आ रहे हैं और सीधे तौर पर यह कहा जा रहा है कि काम नहीं होने की वजह से नाराज हैं। और इस खबर पे हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता अमित शुक्ला जुड़ चुके हैं Auriya से। तो Auriya से जो ये खबर सामने आ रही है अमित, तो तस्वीरें सामने आ रही है, विरोध करते हुए लोग नजर आ रहे हैं और कह रहे हैं कि काम नहीं किया है, सीधे तौर पर आरोप लगा रहे हैं, क्या कहेंगे?
जी मैं बिल्कुल बताना चाहूंगा इसके साथ कि जो पथैया बंसी है अछल्दा में पड़ता है, उसको लेकर काफी विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। उसमें जो हमारे जो वहाँ जो मंत्री रह चुके हैं लाखन सिंह राजपूत, उनके द्वारा आश्वासन दिया गया था कि यहाँ पे जो नाला निर्माण है वो कराया जाएगा। कहीं ना कहीं ग्रामीणों की जो किसान है उनकी फसल बर्बाद हो रही, उसी के चलते उन लोगों द्वारा विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है।
जी जी, तो क्या मांग है इनकी? क्या सिर्फ ये नाला बनवाना चाहते हैं या फिर विकास को लेकर इनमें गुस्सा है? विकास बिल्कुल भी नहीं हुआ है विधानसभा में।
जी जी बिल्कुल, देखिए उनका साफ साफ कहना कि आला अधिकारियों से भी ये सूचना दी गई थी कि हमारे गांव में जो विकास कार्य अभी तक नहीं हो पा रहा था, वो हम लोगों को ये लगा कि हमारे यहाँ के मंत्री जब बन गए हैं तो विकास कार्य किया जाएगा, लेकिन अभी तक कोई विकास नहीं किया गया।
जी।
और रही बात नाला निर्माण की, तो सबसे पहले तो नाला निर्माण होना चाहिए, उसके बाद हम लोग वोट डालेंगे। काले झंडे लेकर विरोध प्रदर्शन किया गया। मैम।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम जानकारी के लिए। इस खबर पे हमारे साथ औरैया से संवाददाता अमित शुक्ला जुड़े थे। चार बजे की चार बड़ी खबरों में फिलहाल इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Prime TV.
कुछ भाव पुष्प।
आप देख रहे हैं Prime TV, सच साहस सरोकार।